नमस्कार दोस्तों, Shree Homoeo के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं dr Anand. दोस्तों, मैं बात करूंगा पुरुषों की एक बहुत बड़े कंफ्यूजन के बारे में। ज़्यादातर मेल में कंफ्यूजन हमेशा रहता है कि उनको जो सेक्सुअल प्रॉब्लम आ रही है, चाहे वो Erectile Dysfunction की हो या Premature Ejaculation की हो, वो सोचते हैं कि ये दोनों ही चीज़ें एक ही है, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मेल की सेक्सुअल प्रॉब्लम्स क्या होती हैं, उनमें क्या डिफरेंस होता है, उसके कारण क्या है, और आखिर में हम बात करेंगे कुछ ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन्स की जिसको कि आप यूज़ करके इन दोनों ही प्रॉब्लम छुटकारा पा जाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ अगर आप अपने लिए या अपनी फैमिली में किसी के लिए भी किसी भी तरह का ट्रीटमेंट या इलाज करना चाहते हैं हमारी क्लिनिक से हमसे बात करके, हमारे क्लिनिक के नंबर nine three zero five zero two four two nine one पर कॉन्टैक्ट करके अपने लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट और अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। चलिए ये बात कर लेते हैं पुरुषों में वाली सबसे कॉमन प्रॉब्लम यानी कि सेक्सुअल वीकनेस की। सेक्सुअल वीकनेस की बात करते ही हमारे मन में मेजर दो प्रॉब्लम्स आती है, एक होती है Erectile Dysfunction और दूसरी होती है Premature Ejaculation. हमें दोनों का मतलब जानना चाहिए कि सबसे पहले इन दोनों का मेन मतलब क्या होता है। Erectile Dysfunction यानी कि इरेक्शन होने में प्रॉब्लम, यानी कि लिंग के तनाव में प्रॉब्लम आ रही है, प्रॉपर इरेक्शन नहीं आ रहा है, यानी कि भरपूर तनाव नहीं आ पा रहा है। दूसरी कंप्लेन आती है Premature Ejaculation, यानी कि प्रीमेच्योर यानी कि समय से पहले, इजाकुलेशन मतलब होता है बाहर निकल जाना, यानी कि समय से पहले ही आपके वीर्य का बाहर निकाल जाना, इजाकुलेट हो जाना। अब ये दोनों अलग अलग प्रॉब्लम्स हैं। बहुत सारी डिजीज़ और भी होती हैं जैसे मास्टरबेशन की हैबिट, नाइट फॉल, स्पर्मेटोरिया, पर ये सारी प्रॉब्लम्स जो होती हैं वो हम खुद ही क्रिएट कर देते हैं। ठीक है, तो इसको मैं साइड में करता हूँ। Premature Ejaculation और Erectile Dysfunction के बारे में बात करते हैं। जैसे हमने बोला हिंदी में कि इन दोनों के मतलब क्या होते हैं, यानी कि एक का मतलब होता है कि प्रॉपर इरेक्शन नहीं हो रहा है, दूसरे का मतलब होता है कि प्रॉपर समय से पहले ही वो आपका इजाकुलेशन हो जा रहा है। अब इन दोनों के कॉजेज़ की बात करें तो इन दोनों के ही कारण ऑलमोस्ट सिमिलर कॉजेज़ होते हैं। जैसे कि बॉडी के अंदर प्रॉपर ब्लड फ्लो नहीं जा पा रहा है। क्यों नहीं आ पा रहा है? क्योंकि बॉडी में ब्लड फ्लो बहुत कम है, हमारी फिजिकल एक्टिविटी बहुत कमज़ोर हो चुकी है, बहुत कम हो चुकी है, जिसकी वजह से बॉडी में ब्लड फ्लो नहीं है, ऑर्गन तक प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं आ पा रही है। यानी कि ऐसा नहीं कि नहीं आ पा रही है, ब्लड तो आ रहा है बट प्रॉपर वे में नहीं आ रहा है, प्रॉपर स्पीड में नहीं आ रहा है, उसमें प्रॉपर ताकत नहीं मिल रही, इसलिए उसमें प्रॉपर इरेक्शन नहीं आ रहा है, ना तो वो इरेक्शन बना रह पा रहा है, इसी वजह से आपका इजाकुलेशन हो जा रहा है।
नंबर टू कॉजेज, स्मोकिंग और अल्कोहल। बहुत सारे लोग स्मोकिंग और अल्कोहल लेते हैं और जिसकी वजह से Erectile Dysfunction और Premature Ejaculation दोनों ही कॉज होता है। नंबर थ्री, न्यूट्रिशन की कमी। बॉडी में अगर न्यूट्रिशन की कमी है, आप प्रॉपर भोजन नहीं ले रहे हैं, प्रॉपर खाना नहीं खा रहे हैं, जिसकी वजह से शरीर के अंदर आपका कैल्शियम, आयरन, फास्फोरस, मैग्नीशियम, इन सब की कमी हो रही है और एंटीऑक्सीडेंट बॉडी में कम हो रहा है, कम बन आ पा रहा है, तो यहाँ पर ये भी एक मेजर कॉज होता है आपका Premature Ejaculation और Erectile Dysfunction का। थर्ड नंबर के कॉजेज़ की बात करें तो ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा एक्सेस मेडिकेशन लेते हैं, मेडिकेशन मतलब रिलेशनशिप बनाने से पहले मेडिसिन ले लिया, सल्डेनाफिल ले लिया, किसी ने कुछ बताया, सिरप बताया, उसको यूज़ कर लिया, बाहर जा रहे हैं मार्केट में नीम हकीम का कोई नुस्खा मिल गया वो ले लिया। ये सारी चीज़ें आपकी बॉडी को अंदर ही अंदर नष्ट करती हैं, अंदर ही अंदर प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं। फोर्थ अगर मैं कॉजेज़ की बात करूं तो बहुत सारे लोग की हैबिट रहती है मास्टरबेशन से, जिससे कि स्पर्मेटोरिया, नाइटफॉल की तो आपकी दिक्कत हो ही जाती है, पर मास्टरबेशन एक मेजर कारण होता है आपका Erectile Dysfunction और Premature Ejaculation कराने का। तो अगर आप मास्टरबेशन करते हैं तो इन दोनों को ही आज ही छोड़ दीजिए। अब हम बात करें कि आखिर Premature Ejaculation और Erectile Dysfunction दोनों के कॉजेस तो सिमिलर हैं, ठीक है, पर ये अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है। इन दोनों का ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए? दोनों का ही लाइन ऑफ ट्रीटमेंट सिमिलर चलता है। हमें अपनी बॉडी में ब्लड फ्लो को इंक्रीज़ करना होगा ताकि शरीर के हर पार्ट पे, शरीर के हर ऑर्गन पे प्रॉपर ब्लड सप्लाई जा सके, प्रॉपर ब्लड पहुंच सके, जिससे कि उस ऑर्गन में ताकत आ सके। दूसरा, अगर हम स्मोकिंग और अल्कोहल बंद करते हैं तो हमारी बॉडी की इम्यून सिस्टम इंक्रीज होती है, बॉडी में ब्लड फ्लो प्रॉपर तरीके से सर्कुलेट होता है और इस वजह से हमारे ऑर्गन को ताकत मिलती है और पेनिस में इरेक्शन प्रॉपर आता है और Premature Ejaculation की जो समस्याएं होती हैं वो भी ख़त्म हो जाती हैं। थर्ड, मैंने जैसे बताया कि कॉजेज़ में आपका न्यूट्रिशन, अगर आप प्रॉपर न्यूट्रिशन लेते हैं तो ये आपकी बॉडी के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। बॉडी में ताकत रहेगी, बॉडी में ब्लड फ्लो अच्छा रहता है, तो अपने आप आपका जो ऑर्गन है उसमें प्रॉपर इरेक्शन मिल जाता है। बात करें अगर होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की, तो होम्योपैथिक में हमने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हुई है मेल के ऊपर, Erectile Dysfunction पे, Premature Ejaculation पे, उसकी वीडियोस आप देख लीजिए आई बटन पे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। और जहाँ पर हमने काफ़ी सारी मेडिसिन बनाई हैं, मेडिसिन कॉम्बिनेशन में ही बनाई है, मेडिसिन इंडिविजुअल बताई है, आप उन सभी मेडिसिन को चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सीरियल नंबर से डाल दूंगा one two three four five, उन पांचों ही मेडिसिन में आपको सारी मेडिसिन मिल जाएगी, एस बी एल की, श्वेबे की, जर्मन मेडिसिन मिल जाएंगी, इंडियन मेडिसिन मिल जाएंगी और बहुत सारी ऐसी मेडिसिन हैं जो शुगर पेशेंट के लिए हैं, ऐसी मेडिसिन हैं जो ऐसे लोग जिनकी एज 40 से 50 साल हो गई उनके लिए है। ऐसी मेडिसिन भी मिल जाएगी आपको कि जो 18 से 20-25 साल के लड़के के लिए भी काफ़ी अच्छी रहेगी। तो पांच मेडिसिन मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, चेकआउट करिए, पसंद आए तो वहीं से आप लिंक दिया हुआ है मैंने, वहाँ से आप खरीद सकते हैं हमारी वेबसाइट से, या फिर हमारी वेबसाइट पर चले जाइए W W dot Shree Homeo centre dot com पर जाकर के आप परचेज़ कर सकते हैं। अगर मेडिसिन ले लेके आप बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं और चाहते हैं एक प्रॉपर, एक सटीक ट्रीटमेंट, एक सटीक सलाह, एक सटीक इलाज, तो हमारे क्लिनिक के number nine three zero five zero two four two nine one पर कॉन्टेक्ट करिए, हमसे बात करिए अपॉइंटमेंट बुक करके। अगर आप ट्रीटमेंट प्लान चाहेंगे तो आप घर तक ट्रीटमेंट पहुंचा दिया जाएगा, आपकी मेडिसिन आपके घर तक डिलीवर कर दी जाएगी और जो भी आपकी कंप्लेन है उसको सिक्योर रखा जाएगा, प्राइवेसी पर पूरा ध्यान दिया जाता है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको समझ में आया होगा कि Erectile Dysfunction और Premature Ejaculation दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। चैनल पे पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इसी तरीके के रेगुलर बेसिस पे वीडियोस लाते हैं जो आपके हेल्थ से रिलेटेड रहती है और होम्योपैथी से रिलेटेड रहती है। तो मैं Dr. Anand मिलता हूँ आपसे इसी तरीके की अगली वीडियोज़ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।